हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. So आज के इस video में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Himalaya nourishing face moisturising lotion का रिव्यू। सो बेसिकली आज मैं बात करने वाली हूँ इसके प्रोज़ और कॉन्स के बारे में, क्योंकि मैंने इसे कुछ दिन पहले ही लिया है और कई दिनों से मैं इसे लगा रही हूँ। सो मेरा जो भी रहेगा वो Honest Review ही रहेगा इसके बारे में कि ये कितना ज़्यादा इफेक्टिव है, आपको इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और इसके जो इंग्रीडियंट्स है वो कितने ज़्यादा सेफ़ है या फिर नहीं है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपको वीडियो ज़रा से भी पसंद आती है तो please like, share and subscribe to my channel. तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं इसके प्रोज़ के बारे में। तो प्रोज़ नंबर वन है इसकी पैकेजिंग को लेके। पैकेजिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, जितना ये लोग हम लोग से प्राइस ले रहे हैं उसके हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छी पैकेजिंग है। प्लास्टिक के बॉटल में आती है, ग्रीन और वाइट कलर की कॉम्बिनेशन है जो कि ऑलमोस्ट जितने भी हिमालयाज़ के प्रोडक्ट होते हैं उनकी जैसी ही सेम है। ऊपर की तरफ एक ढक्कन दिया गया है, कैप है जो कि बहुत ही आसानी से ईजिली लॉक हो जाती है। एक बार लॉक होने के बाद आपका प्रोडक्ट बाहर बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। प्रोज नंबर टू है इसका ट्रैवल फ्रेंडली होना, क्योंकि इसकी जो पैकेजिंग है वो काफ़ी ज़्यादा स्लीक है तो आप इसको कहीं पे भी लेके जा सकते हो। प्लस इस पर जो कैप दिया गया है वो काफ़ी ज़्यादा स्टडी है, जिसकी वजह से आपका कोई भी प्रोडक्ट वेस्ट नहीं होगा। सो ट्रैवलिंग के दौरान आप इसको कहीं भी लेके जा सकते हो। प्रोज नंबर थर्ड है इसका अफोर्डेबल होना, क्योंकि इसकी जो प्राइस है ओनली है eighty five rupees hundred M L की। अगर आप इसको ऑनलाइन लेते हो तो ये आपको उससे भी कम पे पड़ जाएगी। प्रोज नंबर फोर है इसका ईजिली अवेलेबल होना। ये आपको अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, पर्पल, नाइका और भी बहुत सारे वेबसाइट पे मिल जाएगा। इसके अलावा आपको छोटी से छोटी दुकान से लेके बड़े से बड़े मॉल पे भी ये ईजिली अवेलेबल है। प्रोज नंबर फाइव है इसका फ्रेग्रेंस काफ़ी ज़्यादा माइल्ड है, बिल्कुल भी बॉदर नहीं करता है। जैसे कि बेबी केयर के प्रोडक्ट्स होते हैं उसी तरह का इसका स्मेल है। प्रोज नंबर सिक्स है इसकी सेल्फ लाइफ को लेके, क्योंकि ये आती है तीन साल के सेल्फ लाइफ के साथ। अब हम बात करेंगे इसके टेक्सचर के बारे में। तो इसका जो टेक्सचर है वो ना ही ज़्यादा रनी है और ना ही ज़्यादा थिक है, इन बिटवीन है, लेकिन ये काफ़ी ईजिली आपके स्किन पे एब्जॉर्ब कर जाता है और आपके स्किन को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। अब हम बात करेंगे इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो इसके जो इंग्रेडिएंट्स है वो पूरी तरीके से ऑर्गेनिक नहीं है, कुछ चीज़ें इसमें ऑर्गेनिक मिलाई गई और कुछ चीज़ें इसमें इनऑर्गेनिक भी मिलाई गई है। इसके जो ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट्स है उसमें है एलोवेरा जेल जो कि एक नेचुरल मॉइस्चराइजर का काम करता है। वाइट लिली भी डाला गया है जो कि आपकी स्किन की क्वालिटी को इम्प्रूव करता है। एंटी पिगमेंटेशन इसमें प्रॉपर्टीज़ होते हैं and whitening and bleaching properties भी होते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि आपकी स्किन को ये गोरा बना देगा। इसके अलावा इसमें आलमंड ऑयल भी डाला गया है जो कि हाइड्रेट करता है स्किन को। कैरेट सीड ऑयल भी डाला गया है जो कि कंटेन करता है विटामिन ए को और बीटा कैरोटीन होता है इसमें, और ये सन से प्रोटेक्शन आपकी स्किन को भी देता है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सनस्क्रीन नहीं लगाना है इसको लगाने के बाद। इसके जो इनऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट्स है उसमें है sodium benzoate, methyl paraben, propyl paraben और फिनॉइल इथेनॉल।
अब हम लास्ट में बात करेंगे इसके कॉन्स के बारे में। तो कॉन्स नंबर वन यही है कि ये समर्स के लिए तो बेस्ट है, आप समर्स में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बट अगर आप इसको विंटर्स में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसको अवॉइड करें, खास करके अगर आपकी ड्राई स्किन है, क्योंकि मेरी तो नॉर्मल टू कॉम्बिनेशन स्किन है, बट फिर भी मैंने इसे जब भी अप्लाई किया मुझे उतना इफेक्टिव नहीं लगा, क्योंकि थोड़े देर के बाद मुझे ऐसा लगता था कि मुझे और ज़्यादा नरिशमेंट की ज़रूरत है। सो मुझे ये समझ में नहीं आया। अदरवाइज़ हो सकता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हों जिनको बिल्कुल ही लाइट वेट वाले मॉइस्चराइज़र पसंद है, तो आप ले सकते हो। कॉन्स नंबर टू यही है कि अगर आप इसको मेकअप बेस से पहले अपने स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो फाउंडेशन लगने के बाद ये आपके स्किन पे वाइट पैचेस दे देगा, जो कि आपके मेकअप को बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखाएगा। सो आप इसको बिल्कुल अवॉइड करें, इसके जगह आप कोई और यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो सेल्फ लाइफ वो है तो थ्री इयर्स की, बट अगर आप इसको एक बार ओपन कर देते हैं देन आपको वन ईयर के अंदर इसको ख़त्म कर देना है, क्योंकि इसके अंदर जो हर्ब्स का इस्तेमाल किया गया है वो अपना कलर को चेंज कर सकता है। सो यहाँ पे कंपनी ने क्लियरली कह दिया है कि आपको इसको वन ईयर के अंदर ख़त्म करना है, तो ये भी मुझे कॉन्स में ही ऐड करना होगा। कॉन्स नंबर लास्ट की बात करूँ तो इसके अंदर पैराबीन का इस्तेमाल किया गया है। सो अगर आप पैराबीन वाले प्रोडक्ट यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको अवॉइड करें, और अगर आप पैराबीन वाले प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, देन आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। ये गर्ल्स और बॉयज़ दोनों के लिए, और आप इसको बॉडी और फेस दोनों पे अप्लाई भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था आज का मेरा पूरा video Himalaya nourishing face moisturising lotion के ऊपर। आई होप कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया, एंड प्लीज़ लाइक कर दे अगर आपको ज़रा सा भी पसंद आया। Till then take care, bye bye. मैं आती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ।